सो गाइस, आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप google pay यूज़ करते हैं और google pay में आप अपना यूपीआई पिन जो है वो भूल चुके हैं और आप जो है न्यू यूपीआई पिन डालना चाहते हैं, फॉरगेट करके भी डाल सकते हैं, फॉरगेट कैसे करके आप चेंज कर सकते हैं वही मैं आपको बताने वाला हूं। अगर आपको ओल्ड पासवर्ड तो भूल ही चुके हैं, वैसे तो आप चेंज नहीं कर पाएंगे, मैं आपको फिर भी बता देता हूं। अगर आप अपना you gpay का यूपीआई पिन भूल चुके हैं तो आप क्या क्या कर सकते हैं। आ, प्रोफाइल पर क्लिक करिएगा, ओपन करने के बाद बैंक अकाउंट है इस पर क्लिक कर लीजिएगा। देन उसके बाद अपना अकाउंट सेलेक्ट करिएगा। यहाँ पर ये मेरा बैंक है, ऊपर थ्री डॉट पर क्लिक कर लीजिएगा। चेंज यूपीआई पिन, इस पर आप क्लिक कर सकते हैं। इस पर क्लिक करने के बाद आपसे ओल्ड पिन मांगेगा। अगर आपको ओल्ड पिन नहीं पता है तो आपको क्या करना है, डायरेक्टली चेंज करने के लिए फॉरगेट यूपीआई पिन पर क्लिक कर लेना है। जैसे आप फॉरगेट यूपीआई पिन पर क्लिक करेंगे, आपका जो एटीएम कार्ड है उसके यहाँ पर आपको जो है डिजिट्स यहाँ पर डालने को बोलेगा। तो यहाँ पर मैं जो है अपना एटीएम कार्ड जो है उसका डिजिट्स यहाँ पर डाल देता हूँ। तो ये मेरा एटीएम कार्ड है, इसके मैं जो है डाल देता हूँ। आ, देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है ATM card last six digit. आपको लास्ट के छः डिजिट डालने होंगे अपने एटीएम कार्ड के। तो मैं डाल देता हूँ पूरी डिटेल, फिर आपसे मिलता हूँ। सो गाइज़, यहाँ पर मैंने पूरी डिटेल डाल दी है, लास्ट के छः डिजिट डाल दिए हैं अपने कार्ड के, और यहाँ पर एक्सपायरी डेट डाल दी है। एक्सपायरी डेट आपको कार्ड के नीचे मिल जाएगी। उसके बाद नेक्स्ट पर क्लिक करना है। नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर एंटर सिक्स डिजिट, आपका पास कोड रिसीव होगा आपके Mobile नंबर पे, वो आपको यहाँ पर डालना होगा। तो मैं डाल देता हूँ। सो गाइज़, जैसे ही आप जो है ओटीपी डाल लेंगे, ओटीपी डालने के बाद आपको बोलेगा कि यहाँ पर आपके एटीएम कार्ड था जो उसका पिन क्या है। जब आप कैश निकलवाते हैं एटीएम कार्ड से, डेबिट कार्ड से, तो वो पिन आपको डालना होगा जो एटीएम में आप डालते हैं। यहाँ पर डालना होगा डिजिट कार्ड पिन। कार्ड का पिन मैं डाल देता हूँ। कार्ड का पिन मैंने डाल दिया है। डालने के बाद यहाँ पर सबमिट पर क्लिक करना है। सबमिट पर क्लिक करने के बाद देख सकते हैं सेट फोर डिजिट यूपीआई पिन। तो यहाँ पर यूपीआई पिन मेरे को अब सेट करना होगा। जो भी मैं डालना चाहता हूँ अपने यूपीआई का पिन, वो मैं यहाँ पर डाल देता हूँ। सो गाइज़, यहाँ पर मैंने डाल दिया है अपना डिजिट यूपीआई पिन, और दो बार यहाँ पर डालने को बोलेगा। सो सेकंड टाइम भी मैंने डाल दिया है। सेम पिन आपको डालना है सेकंड टाइम भी, और सबमिट कर देना है। सबमिट करने के बाद यहाँ पर रीसेटिंग देख सकते हैं, यूपीआई पिन अपडेट हो चुका है। न्यू न्यू यूपीआई पिन मैंने यहाँ पर डाल दिया है। ऐसे ही आप जो है अगर भूल चुके हैं अपने यूपीआई पिन को तो ईज़िली आप जो है डाल सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। बहुत ही ईजी तरीका है गाइज। ऐसे ही आप जो है google pay में अगर भूल चुके हैं तो ऐसे ही आप डाल सकते हैं। अगर आपको फिर भी कोई प्रॉब्लम आती है मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा, मैं आपके लिए कोई और सोल्यूशन लेकर आऊँगा। आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye, take care, love you all.